तो ओवरऑल इनके पर जो ऑडियंस आती है वो देश की छटी हुई ऑडियंस होती है। कि आ, सर हमारा सवाल है कि सारे यूट्यूबर अपनी इनकम बताते हैं तो आप हमारे चैनल के माध्यम से अपनी भी इनकम बताइए कि लोगों को मोटिवेट हो।
देखो
यूट्यूब पर अगर कोई आना चाह रहा है तो उसके लिए आपका क्या मशवरा रहेगा, उसके लिए क्या सजेशन है?
तो बहुत सारे क्रिएटर कहते हैं मेरे वीडियो को दिखाता ही नहीं है यूट्यूब। आपके वीडियो को तब दिखाएगा जब लोगों की ज़रूरत होगी।
सर यूट्यूब पर कौन सी ऐसा कैटेगरी है कि जिसमें जो है ज़्यादा पैसे?
देखो कुछ कैटेगरीज ऐसी होती हैं जिसमें व्यूज़ ज़्यादा मिलेंगे। जितना वो टेलरिंग से कमाता था आज यूट्यूब उससे कहीं ज़्यादा दे रहा है।
नमस्कार, स्वागत है आपका लाइव समाचार टीवी पर। इस वक्त हम मौजूद हैं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। हमारे साथ मौजूद हैं sarkari dna channel के मालिक, जिन्होंने अपने दम पर एक इतना बड़ा कारवां तैयार किया है, जिन्होंने अपनी वीडियो के माध्यम से दूर दराज इलाकों तक पहुंचे हैं और अपनी वीडियो के माध्यम से एक बहुत बड़ा परिवार खड़ा किया है। लगभग इनके चैनल पर दो मिलियन से अधिक सब्सक्राइबर हो चुके हैं। वो सब्सक्राइबर जो है इतना वेल एजुकेटेड लोग हैं वहाँ पर। ऐसा नहीं कि जो कॉमेडियन चैनल होते हैं या व्लॉगिंग के चैनल होते हैं उस पर तो सब लोग देखते हैं, लेकिन सर का जो चैनल है वो sarkari dna का चैनल है, जिसमें वो बताते हैं कि आपको पासपोर्ट घर बैठे कैसे बनाना है, यदि आपको आधार कार्ड बनाना है तो घर बैठे आप इसके लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो ओवरऑल इनके पर जो ऑडियंस आती है वो देश की छटी हुई ऑडियंस होती है, क्रीमी लेयर की ऑडियंस होती है। तो हमारे साथ मौजूद हैं sarkari dna से nasim ali khan. सर बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद आपका कि आपने हमें ये मौका दिया कि आपके प्लेटफॉर्म पर हम अपनी बातें शेयर कर सकते हैं और मुझे काफ़ी खुशी है कि आप इस तरीके का कुछ प्रोग्राम चला रहे हैं। और
सर इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इतने बिजी शेड्यूल में, आज संडे भी है, इतने बिजी शेड्यूल में आपने लाइव समाचार टीवी को समय दिया। इसके लिए पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत बहुत आभार।
देखिए, हमने जब आपका कॉन्सेप्ट देखा तो मुझे भी लगा कि देश के अन्य लोग जिनको आप मोटिवेट कर रहे हो कि किस तरीके से डिजिटल एंटरप्रेन्योर बढ़ रहे हैं, तो मैंने भी सोचा कि वो क्यों ना आपके साथ में जर्नी शेयर किया जाए, जिससे कि और भी लोग जाने कि किस तरीके से यूट्यूब के क्षेत्र में भी एक करियर अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पर काम करके कुछ रोजगार लोग हासिल कर सकते हैं और लाखों क्रिएटर ये कर भी रहे हैं।
सबसे पहले हमारा सवाल ये है कि sarkari dna पर जितने भी आपके व्यूवर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, आपके चेहरे और नाम से आपको लोग जानते हैं, लेकिन आपका जो फैमिली बैकग्राउंड है, आपने पढ़ाई कब से की, तो इसके बारे में भी जो हमारे और आपके सब्सक्राइबर हैं, व्यूवर्स हैं, इन लोगों को अपने बारे में कुछ शेयर करिए।
देखिए, हमारी जो इनिशियल पढ़ाई रही है तो वो हमने जो है हाई स्कूल अपना सिधौली में गांधी विद्यालय से किया था। इसके बाद में फिर आगे की पढ़ाई हम यहाँ लखनऊ आ गए थे, तो लखनऊ में हमने शुरुआती तो प्राथमिक स्कूल जो है हमारे शहर के पास में था, मास्टर बाग जो हमारा गांव है वहीं पे था स्कूल, वहाँ पे हमने हासिल की है।
स्कूलिंग कहाँ से हुई?
उसके बाद में फिर हाई स्कूल सिधौली जो एक कस्बा शहर है वहाँ पे हमने हासिल किया।
डिस्ट्रिक्ट को डिस्ट्रिक्ट कौन सा है सर आप?
सीतापुर, जहाँ मेरे जन्म हुआ था सीतापुर है। और अभी करंट में मैं लखनऊ में रहता हूँ और इसके आगे की जो पढ़ाई है वो मैंने लखनऊ में ही कंप्लीट की है। और यहाँ पर मैंने जब आईटीआई की थी, मैंने प्राइवेट एक कॉलेज से आईटीआई की थी, तो वहाँ पर मुझे टेक्नोलॉजी में काफ़ी इंटरेस्ट था। कोई भी चीज़ होती थी तो सर मुझे सबसे लास्ट में बुलाते थे कि आपको नहीं बताना है, सारे फॉल्ट लोग सॉल्व कर लेते थे, क्योंकि आप तो पहले कर लोगे, सबको बता दोगे फिर कैसे होगा। तो वहाँ पे क्या था कि टैलेंट तो मेरे में था।
मतलब पहले से ही टैलेंट आपके अंदर।
घर में कोई इलेक्ट्रॉनिक चीज़ बचती नहीं थी, कोई भी चीज़ अगर आती थी घर में, टीवी रेडियो कुछ भी आया तो उसका पोस्टमार्टम हमें करना है, ये क्यों यहाँ पे सिग्नल पकड़ रहा है, उसकी फ्रीक्वेंसी चेंज करके देखना है कि क्या होता है। तो वो सारी चीज़ें बचपन से ही मेरे ऐसी चीज़ें थी, मैं करता था। और कुछ इनोवेशन भी मैंने किए थे उस समय जब मैं पढ़ाई कर रहा था, तो छोटे मोटे प्रोजेक्ट जो कॉलेज में होते थे, तो कई सारे प्रोजेक्ट हमने तैयार किए थे। इलेक्ट्रॉनिक से चलने वाली चीज़ें, जैसे अब तो कई सारी कंपनियां उस पर काम करती हैं, वाटर जैसे सप्लाई होता था तो उस समय मैंने बंद कर कैसे हो जाएगा ऑटोमेटिक टैंक फुल होने के बाद में, और बजर हो गया, टाइमर हो गया। जब पहले इतना टेक्नोलॉजी नहीं थी तो हम वो इलेक्ट्रॉनिक डायोड वगैरह से उसको बनाते थे कि इतने टाइम के बाद में करंट रिलीज होगा तो ऑटोमेटिक बजर बज जाएगा। तो वो सारी चीज़ें करने में काफ़ी इंटरेस्ट लगता था। और मेरी जो मेन सेविंग होती थी, जो भी घर से पैसे मिलते थे, ज़्यादा भाई अमीर घर से था नहीं, ठीक है, तो हमारे पिता एक फार्मर हैं जो अपनी तरफ से उन्होंने बहुत बेस्ट किया है। मैं सोचता हूँ कि मेरे लिए वो एक हीरो हैं, उनको देख करके ही शायद आज मैं इतनी मेहनत कर पा रहा हूँ। भाई किसी भी फील्ड में जाओ तो बगैर मेहनत के तो कुछ हो नहीं सकता। तो हमारे जो पिता हैं उन्होंने अपने क्षेत्र में, वो एक फार्मर थे, उनकी इतनी अच्छी इनकम नहीं थी, फिर भी उन्होंने जिस तरीके से मुझे एजुकेशन प्रोवाइड करवाई है, काबिल तारीफ़ है। उतनी कम इनकम में सारी चीज़ मेरी खुशियाँ हासिल की मैंने।
और कौन
हाँ, हाँ, फैमिली में हमारे, मैं हूँ, हमारी वाइफ हैं और बच्चे हैं।
फैमिली में और कौन कौन है?
तो
अच्छा, सवाल हमारा ये है कि आप पहले से पढ़ाई करते थे, टेक्निकल चीज़ें आपको अच्छे से आती थी, आपको यूट्यूब का आइडिया कहाँ से आया कि आपको यूट्यूब शुरू करना है?
देखो, आ, मैंने हार्डवेयर में मेरा जो सेक्टर था, मैंने एलजी कंपनी में भी सर्विस इंजीनियर के तौर पे मैंने काम किया है। टेलीविज़न वगैरह रिपेयर करने का मतलब जॉब था उसमें, तो करीब मान के चलते हैं एक साल ही मेरी जॉब वो चली है। उसके बाद में फिर कई सारे प्राइवेट कंपनियों में हमने काम किया। फिर हमने एक चीज़ एनालाइज किया कि हमें कुछ अपने कम्युनिटी के लिए करना चाहिए, क्योंकि उस समय ऐसा दौर था कि हमारी मैरिज भी उस समय हो चुकी थी और फिर ये था कि घर पे रह करके कुछ मैं करना चाह रहा था। पहले तो मैं लखनऊ में यही रहता था, तो वहाँ पे मैंने देखा कि कई सारी चीज़ों की लोगों की समस्याएं थी, उनको मैंने समस्याओं को जब देखा तो मैंने सोचा कि यार इन लोगों को इन सारी चीज़ों के लिए बड़े-बड़े शहरों में ट्रैवल करना पड़ता है। तो वहाँ पर मैंने उन सारी सर्विसेज को प्रोवाइड करना स्टार्ट किया, जो कि उस बीच में एक कंपनी थी C S C, C S C के थ्रू मैंने वो सर्विसेज लोगों को प्रोवाइड करना स्टार्ट किया। और सी एस सी ने भी काफ़ी अपने क्षेत्र में काम किया, जिसमें कि कई सारे गवर्नमेंट प्रोजेक्ट हमने किए थे, कई सारे स्कूल कॉलेज मदरसों में हमने ट्रेनिंग लोगों को कंप्यूटर एजुकेशन प्रोवाइड की। वहाँ पर मुझे एक चीज़ का अभाव लगा, जब मैं गाँव में जाता था, लोगों को अवेयर करता था सारी चीज़ों के बारे में। टाइम नाउ टीवी चैनल ने उस समय कवर भी किया था, जो कि काफ़ी अच्छी कवरेज लोगों को दिखाई थी जब नोटबंदी हुई थी उस समय की बात बता रहा हूँ। तो जब मैं गाँव में फील्ड में जाता था तो मुझे
वो शायद कार्यक्रम जो आपने किया था वो डिजिटल पेमेंट के ऊपर था शायद।
हाँ, डिजिटल पेमेंट के ऊपर कैंपेन था। इसके अलावा हम बच्चों को हाँ, बच्चों को हम एजुकेशन देते थे जो कि गवर्नमेंट के डिजिटल लिटरेसी मिशन के जो प्रोजेक्ट होते थे।
उस समय नोटबंदी हुई थी, लोगों को दिक्कतें।
और उस समय प्रधानमंत्री जी ने जो है मदरसों में बच्चों के हाथ में कलाम पाक के साथ में लैपटॉप होना चाहिए, वो भी एक इवेंट लाया था, तो वो भी हमने अपने डिस्ट्रिक्ट में सक्सेसफुली कंप्लीट किया था, जिसमें कि काफ़ी मदरसों में हमने लोगों को ट्रेनिंग प्रोवाइड की है। और उस बीच जब मैं गाँव में जाता था तो कोई एक चीज़ मुझे जानने को मिली कि लोग टेक्नोलॉजी के बारे में इतना उन्हें नहीं पता है। कई सारे लोग टेक्नोलॉजी को इतना यूज़ नहीं कर पा रहे थे। तो मैंने देखा कि किसी भी तरीके का कुछ भी डॉक्यूमेंट बनवाना होता है, वो इधर उधर भागते हैं तो तहसीलों के चक्कर काटते हैं, जबकि बहुत सारी चीज़ें गवर्नमेंट ने ऑनलाइन कर दी। तो वो समय जैसे कि मैं हेल्थ सेक्टर में भी मैंने काम किया है, तो आयुष्मान भारत योजना एक गवर्नमेंट की योजना है जिसमें पाँच लाख रुपए तक का ट्रीटमेंट मुफ्त में हो जाता है। तो वो जो योजना है जब लॉन्च हुई तो यूट्यूब पर मैंने देखा कि कुछ भी इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं थी। वहाँ पर क्या होता था कि कुछ ऐसे वीडियोज थे जिसमें कि सही इंफॉर्मेशन लोग नहीं दे पा रहे थे, जबकि हम उसी फील्ड से थे, हम लोगों को खुद कार्ड बना के दे रहे थे। तो हमारी काफ़ी लंबी टीम थी, करीब 20-25 लोग काम करते थे। तो मुझे लगा कि यार यहाँ पर इंफॉर्मेशन लोगों को साझा करना चाहिए। तो बेसिकली हमने जो चैनल बनाया था वो चैनल मैंने बनाया था अपने डिस्ट्रिक्ट के जो बी हैं, क्योंकि मैं डिस्ट्रिक्ट का प्रेसिडेंट भी हूँ अपने डिस्ट्रिक्ट सीतापुर का, तो बी को इंफॉर्मेशन देने के हाँ हाँ सीएससी सेंटर जो चलाते हैं, तो आ, उन कम्युनिटी का मैं अध्यक्ष हूँ।
रियलीज मतलब जो सीएससी सेंटर पर बैठ के काम करते हैं उन।
तो वहाँ पे क्या होता था कि कोई भी इंफॉर्मेशन आती थी, अपडेट आता था, कैसे काम करना है। पहले के ज़माने में ड्राइवर और ये सारी चीज़ें इंस्टॉल करने में लोगों को काफ़ी दिक्कत होती थी। तो इसलिए मैंने youtube channel स्टार्ट किया था। और फिर वहाँ पर आ, मैंने एक
अच्छा, जब स्टार्ट किया था तो आपके दिमाग में था कि यूट्यूब से पैसा भी बनाया जा सकता है कि सिर्फ मदद के लिए लोगों के लिए बनाया था?
हाँ, मदद के लिए बनाया था। सबसे पहले तो मैं नहीं नहीं यूट्यूब पर मैंने चैनल उससे करीब पहले दो साल पहले बनाया था।
उस समय आइडिया नहीं था कि यूट्यूब से भी कमाया जा सकता है।
मेरा जो सबसे पहले पुराना चैनल है वो वेंट्यू इंडिया के नाम से है, जिसपे कि मैंने वेबसाइट कैसे बनाते हैं और वर्डप्रेस पे लॉगिन पेज कैसे बनाते हैं, मतलब वेबसाइट बिल्डिंग के बारे में बताता था। वो जो है वीडियो में रिकॉर्ड करके डालता था, तो उसकी ऑडियंस काफ़ी लिमिटेड थी, व्यूज़ उतने आते नहीं थे। तो वो मेरा चैनल, हालांकि आज की डेट में उसमें भी करीब 500-500 के व्यूज़ हो चुके हैं, वो जो वीडियोज़ अगर आप अभी चैनल चेकआउट करोगे, लेकिन उस समय उतने व्यूज़ नहीं आते थे। फिर जो है जब गवर्नमेंट इन्फॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करने लगा लोगों को, तो दूसरा मेरा जो चैनल था उसमें मैंने लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना स्टार्ट किया कि आयुष्मान कार्ड क्या है, कैसे इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, कैसे आप बनवा सकते हो। एक्चुअल में जब ऑर्गेनिक उनको इन्फॉर्मेशन मिलने लगी कि सही जानकारी यहाँ से मिलेगी, तो लोगों ने भी सपोर्ट किया। हमारे डिस्ट्रिक्ट के अलावा अब तो पैन इंडिया से लाखों लोग जुड़ चुके हैं।
अच्छा सर, आप youtube channel चला रहे हैं, बड़ी मेहनत कर रहे हैं, तो इसके पीछे आपके चुनौतियां भी रही होंगी, तो वो भी हम जानना चाहते हैं कि एक यूट्यूबर के लिए क्या चुनौतियाँ होती हैं उसके सामने? मतलब सारी चीज़ें छोड़ छाड़ के एक youtube channel शुरू करना अपने आप में एक रिस्की काम होता है। तो
देखिए, हमारा जब करियर स्टार्ट हुआ था तो उस समय हमने डेडिकेटेड ये नहीं फोकस किया था कि इससे मुझे कमाई करनी है। नहीं, मैं इस वजह से नहीं आया था, मुझे लोगों को इन्फॉर्मेशन देनी थी, इसलिए मैंने चैनल बनाया था। और वो इन्फॉर्मेशन लोगों को जब मैंने प्रोवाइड करना स्टार्ट किया मैंने, तो मैंने एक चीज़ को एनालाइज किया कि कुछ समय के बाद में ऑडियंस ने इतना मुझे सपोर्ट किया, इतना प्यार दिया, तो मेरी जो मेन इनकम थी, जो मैं फील्ड में बारह-बारह घंटे चौदह-चौदह घंटे काम करता था, पूरी टीम बीस-बीस लोगों की काम करती थी, उस इनकम से ज़्यादा मुझे यूट्यूब से इनकम होने लगी। तो मुझे लगा कि यार जब मैं महीने में चार वीडियो डालता हूं तो ये इनकम हो सकती है। तो मैंने सोचा कि यार डेडिकेशन के साथ में अगर काम किया जाए तो और भी अच्छा हो सकता है। और एक चीज़ ये भी मेरे साथ में जुड़ी हुई थी कि लोगों की मदद हो रही थी, यहाँ पर पैसे कमाने की इंटेंशन हमारी नहीं थी। आज भी यही मेरा इंटेंशन है कि लोगों की मदद करना। हमारे पास में आज के दो मिलियन आप जानते हो सब्सक्राइबर हो चुके हैं। कई सारी ऐसी कंपनियां आती हैं कि भैया ये मेरा गेम है, ये सपोर्ट कर दो, प्रमोट कर दो, दूर भाग लो। मैं इन लोगों से बिल्कुल बात नहीं करता हूँ। हमारा पूरा उद्देश्य ये है कि जो अच्छी चीजें हैं लोगों को वही बतानी है। ज्यादा तक मैं किसी भी तरीके के प्रोडक्ट को मैं प्रमोट नहीं करता हूँ। जो प्रमोट वही प्रोडक्ट करता हूँ जो लोगों के हित में होते हैं, जो लगता है कि यार ये प्रमोट करना चाहिए, लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए, उससे मैं पैसे भी चार्ज नहीं करता हूँ। तो ये चीजें हैं, जो चीज़ अच्छी है तो मैं फ्री में प्रमोट कर दूंगा, लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जिससे हमारी ऑडियंस का नुकसान हो सकता है, उससे लॉस होकर अपना कर सकते हैं, तो इस तरीके की चीज़ें मैं नहीं बताता हूँ।
अच्छा, यूट्यूब पर को ऐसा कौन सा मोमेंट था जब आप प्राउड फील किया होगा? कोई ऐसी वीडियो हो या फिर कोई ऐसी सब्सक्राइबर की कोई कमेंट हो, कौन सा पूरे आपके करियर में सबसे अच्छा मोमेंट कौन सा रहा हो?
यार एक मोमेंट नहीं, आज की डेट में मैं याद करूँ तो हर रोज़ ऐसे कमेंट मुझे दिख जाते हैं कि सर आपकी वजह से मुझे दौड़ना नहीं पड़ा, मैंने ये अपना ड्राइविंग लाइसेंस घर बैठे बना लिया, सर आपकी वजह से मुझे इस योजना का लाभ मिल गया, सर आपकी वजह से मैंने घर बैठे ये अप्लाई कर लिया। तो ये जो कमेंट हैं ये हमें अक्सर सुनने को मिलते हैं और काफ़ी अच्छा लगता है। मेरा जो इंटेंशन आज यही है कि लोगों की मैं मदद करूँ। जब लोगों की जो कमेंट मैं देखता हूँ तो कमेंट को देख करके मुझे और भी अच्छा लगता है, एक जुनून आता है कि भाई और भी लोगों को अच्छी इंफॉर्मेशन, हाँ इंफॉर्मेशन और भी अच्छी देनी है।
अच्छी जगह पर आए हैं हम लोगों को।
और बाकी ऑडियंस इतना प्यार सपोर्ट देती तो अर्निंग तो हो ही जाती है, उससे फिर सोचने नहीं पड़ता।
अच्छा, अगला सवाल हमारा ये है कि जो यूट्यूब पर अगर कोई आना चाह रहा है तो उसके लिए आपका क्या मशवरा रहेगा, उसके लिए क्या सजेशन है कि यूट्यूब पर किन लोगों को आना चाहिए? क्योंकि स्टूडेंट भी चैनल बना लेते हैं, कुछ कुछ लोगों को हमने देखा है कि वो सरकारी नौकरी छोड़ के अपना चैनल बना रहे हैं, या फिर कुछ ऐसे लोगों को देखा या प्राइवेट जॉब कर रहे हैं वो लोग भी आ जाते हैं, स्टूडेंट भी आ जाते हैं। तो यूट्यूब पर किन लोगों को आना चाहिए?
देखिए, यूट्यूब सबके लिए है, एक कम्युनिटी प्लेटफॉर्म है, किसी का डेडिकेटेड नहीं, ना मेरा है ना आपका है, सबका है। यूट्यूब आज की डेट में आने के बाद में सबको एक माध्यम मिल गया है अपनी बात कहने का। आपके पास में कोई टैलेंट है, कोई स्किल है तो आप लोगों के साथ शेयर करिए, उसमें किसी ने आपको नहीं रोका है। लेकिन यहाँ पर आपने बताया कि जॉब छोड़ करके आ जाते हैं या फिर कोई भी काम कर रहे हैं उसको छोड़, पढ़ाई छोड़ के, तो ये चीज़ें गलत हैं।
पढ़ाई छोड़ के आ जाए।
देखिए टेक्नोलॉजी, मैं बताऊँ ना, मैं अपना बचपन जब मैंने, मेरे ज़माने में मेरे घर पे एक रेडियो होता था, ब्लैक एंड व्हाइट टीवी होता था। आज की डेट में मोबाइल फ़ोन में टीवी आ गया। मैंने जो हार्डवेयर की टेक्नोलॉजी की पढ़ाई की थी उस समय की मैंने जो सिस्टम, जैसे मैंने कंप्यूटर रिपेयर करना, ये सारी चीज़ें हार्डवेयर में मैं जो कोर्स करता था, वो टेक्नोलॉजी पूरी तरीके से बदल गई है। लेकिन मैंने क्या किया, समय के साथ में जो चीज़ें नई आ रही हैं उन टेक्नोलॉजीज़ को मैंने अडॉप्ट किया, उनके बारे में स्टडी किया, पढ़ा कि क्या कैसे होता है, उनको मैंने सीखा। अब उस ज़माने की जो एजुकेशन थी, मेरे कई सारे दोस्त जो मेरे साथ में पढ़ाई कर रहे थे वो डिफरेंट डिफरेंट काम करने लगे हैं। किसी ने अपना रेडीमेड स्टोर खोल लिया, किसी ने कुछ कर लिया, लेकिन मैं ही ऐसा हूँ कि मैं यूट्यूबर बना। अब यहाँ पर आपने बताया कि कई सारे लोग काम छोड़ करके आ जाते हैं प्लेटफॉर्म पे, तो यहाँ पर मैं एक चीज़ सजेस्ट करूँगा कि देखिए, कोई आपका मेन अर्निंग का सोर्स होना चाहिए जिससे कि आपकी घर की ज़रूरत पूरी हो रही।
पूरी हो रही हो।
अब यहाँ पर ऐसा नहीं कि हम यूट्यूब पर काम कर रहे हैं, पूरा पूरा दिन हम ब्लॉगिंग कर रहे हैं या फिर कोई भी वीडियो बना रहे हैं। अब यहाँ पर यूट्यूब एक अल्गोरिथम है, उसमें वो किसी का नहीं है, जिसका कंटेंट ऑडियंस पसंद करेगी उसको वो प्रमोट करेगा। अब आप एक, एक चीज़ मुझे बताइए, शायद ये लंबा डिस्कशन हो रहा है, लेकिन यहाँ पर मुझे एक बात है,
नहीं, ज़रूरत मतलब ज़रूरी बातें हैं।
देखिए एक चीज़ ये होता है कि आपके घर में कोई गेस्ट आता है, आपके घर पे गेस्ट, बहुत सारे क्रिएटर कहते हैं मेरे वीडियोस पे व्यूज़ नहीं आते हैं। व्यूज़ कैसे आएंगे? पहले एक चीज़ आप सोचो कि आपके घर पे एक मेहमान आया, उसकी रात में तबीयत खराब हो गई, तबीयत खराब हो गई, अब एक तो मेहमान, दूसरा उसकी तबीयत खराब हो गई। अब आप क्या करोगे? आप अपने शहर में जो अच्छा डॉक्टर होगा उसी के पास जाओगे, इलाज कराओगे। सबसे महंगा जो डॉक्टर होगा, खुद होगे तो यार किसी छोटे झोला छाप से डॉक्टर से या कुछ भी का आप टेबलेट लेकर के खा लोगे, लेकिन जो मेहमान आया है उसको आप अच्छे किसी डॉक्टर को दिखाओगे, हाँ मतलब कुछ इसको होने ना पाए। तो आपने क्यों किया ये? क्योंकि आपके घर पे गेस्ट आया था। अब यूट्यूब क्या करता है? यूट्यूब जो है अपनी ऑडियंस से लॉयल रहता है। जिसने वहां पर सर्च किया, जो इंफॉर्मेशन लेने आया है उसको वो इंफॉर्मेशन ऐसी देगा जो अच्छी उसके लिए इंफॉर्मेशन हो, बात समझे, ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन हो। यूट्यूब पर वीडियो तो बहुत सारे अवेलेबल हैं, मैं इंफॉर्मेशन की बात करूं क्योंकि मेरा इंफॉर्मेशन से रिलेटेड चैनल है। अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेरे वीडियोज पर व्यूज नहीं आते। अब यहाँ पर व्यूज कैसे आएंगे? आप अपना कॉन्टेंट में क्वालिटी प्रोवाइड करिए, कॉन्टेंट में क्वालिटी प्रोवाइड करिए। अब ऐसा होता है कि शुरुआत में सभी लोगों को मेहनत करना पड़ता है, मैंने भी काफी मेहनत किया, ऐसा नहीं कि दो मिलियन ऐसे ही हो गए। तो समय के साथ में हंड्रेड सब्सक्राइबर हुए, एक हजार सब्सक्राइबर हुए, मिलियंस में हुए, तो इस चीजें कारवां धीरे धीरे चला है। बस मैं यही कहूंगा कि आप अगर यूट्यूब पे आ रहे हो तो यूट्यूब का मुद्दा ये होता है कि वो कंटेंट क्वालिटी लोगों को प्रोवाइड करेगा, वो वीडियो आपका हो, हमारा हो, किसी का हो। यूट्यूब ऑडियंस को देखता है, वो क्रिएटर्स को नहीं देखता। बहुत सारे क्रिएटर कहते हैं मेरे वीडियो को दिखाता ही नहीं है यूट्यूब। आपके वीडियो को तब दिखाएगा जब लोगों की जरूरत होगी, उस वीडियो की नीड होगी। हर मिनट में लाखों वीडियो अपलोड होते हैं यूट्यूब पर, तो सभी को तो नहीं दिखा सकता है ना। तो ये चीजें होती हैं। तो बापू जी आप क्या
अगला सवाल हमारा ये है कि यूट्यूब पर पैसे कमाना कितना आसान और कितना मुश्किल है?
देखो, किसी भी सेक्टर में पैसे कमाना इतना आसान नहीं है। मैं कल मैं देख रहा था, कल मैं गया था ए, हमारे एक मित्र थे जो हॉस्पिटल में भर्ती थे, तो मैं एक वहीं पे साइड में जो है शॉप लगाते हैं ना रोड पर, वहाँ पे चाय वाय पी रहा था।
लो, लोगों का मानना ये है कि आप जी।
तो मैंने देखा यार वो पूरे पसीने से लथपथ था इंसान, मतलब काम कर रहा, पराठे अपने बना रहा और कितना डेडिकेशन से काम कर रहा था। तो मुझे एक चीज़ का एहसास हुआ कि यार इतना मेहनत ये कर रहा है और इतना मेहनत अगर हम अपने बिजनेस में डाल दें तो और भी ग्रो हो सकते हैं। तो यार
लेकिन फिर भी आप मेहनत कर रहे हैं, मतलब वो पसीना नहीं गिर रहा है लेकिन मेहनत तो कर ही रहे हैं।
वो तो दिख रहा है, लेकिन मैंने क्या बताया, मैंने एक कॉन्सेप्ट बताया, किसी भी सेक्टर में मेहनत तो है। देखो कहीं पे ऐसा होता दिखती है मेहनत, वो हमें दिखी फिजिकल वो मेहनत कर रहा था, और कहीं पे तुम्हें कंटेंट क्रिएट करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। क्या दिखाएं एक वीडियो के बाद में, है ना। नेक्स्ट अब यहाँ पर आपने बताया कि छोड़ करके लोग आ जाते हैं, तो छोड़ने से पहले उन्हें ये पता होना चाहिए कि हमारे पास में ऑडियंस को दिखाने के लिए एक दो महीने के वीडियो हैं, हम क्या दिखाएंगे। एक वीडियो तो किसी के दिमाग में आ जाएगा। आप जिस भी चीज़ में एक्सपर्ट हो उस बारे में आप क्या सीरीज पूरी प्रोवाइड कर सकते हो, लोगों को एंटरटेन हमेशा के लिए रख सकते हो, है ना। ये भी तो मुद्दा जरूरी है कि एक ही वीडियो से थोड़ी ना हो जाएगा ना। तो हाँ
लगातार सिलसिला जारी रहना चाहिए। कोई कोई भी टॉपिक पर चैनल अगर बनाना है तो उसमें देख लें उस उससे रिलेटेड कोई कंटेंट।
हाँ तो वो देखो ऑडियंस को अपडेट चाहिए, ऑडियंस को हमेशा अपडेट चाहिए। जैसे ब्लॉगिंग चैनल है तो आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, ब्लॉगिंग में तो लोग एक दूसरे की लाइफ देखना चाहते हैं कि मेरी लाइफ में क्या है, तुम्हारी लाइफ में क्या चल रहा है, तुमने आज कार खरीदी, तुमने अपना गाड़ी खरीदा, तो वो लोग देखना चाहते हैं। और इसी तरीके से कंटेंट में होता है, जैसे हम लोग का एजुकेशनल कंटेंट है तो समय के हिसाब से बहुत सारी चीज़ें अपडेट होती रहती हैं, तो वो हमें अपडेटेड इन्फॉर्मेशन लोगों को प्रोवाइड करनी रहती है कि आज ये चेंजेस हुआ है, गवर्नमेंट ने एक रूल बदला है, और कई सारे अब तो ऑनलाइन अर्निंग के सोर्सेज के बारे में बताता हूँ। और हमारा एक चैनल है जो डेडिकेटेड क्रिएटर्स के लिए है, Career DNA के नाम से मैंने एक चैनल स्टार्ट किया है, जिसमें कि अगर कोई यूट्यूबर बनना चाहता है तो कैसे चैनल क्रिएट करे, यूट्यूब का एल्गोरिथम कैसे काम करता है, कैसे कैमरे पर बात करें, सारी चीज़ें मैंने वीडियो में बता रखी। शुरुआत में कई सारे लोगों को दिक्कतें आती हैं, कोई सिखाने वाला नहीं है, तो छोटा भाई समझ सकते हैं, आप चैनल को चेकआउट कर सकते हैं।
सर हमारा सवाल है कि सारे यूट्यूबर अपनी इनकम बताते हैं, तो आप हमारे चैनल के माध्यम से अपनी भी इनकम बताइए कि लोगों को मोटिवेट हो।
देखो एक चीज़ है, मैं तो एक चीज़ सोचता हूँ, जो मैं काम कर रहा हूँ उस काम में मुझे सुकून मिल रहा है, मुझे यूट्यूब एक पैसा ना दे, मैं आज भी करने के तैयार हूँ। बस मेरी घर की जो चीज़ें, ज़रूरत की चीज़ें वो चलती रहे, कि बीवी ये ना कहे यार तुमको ये लाना था और तुम लाए नहीं, है ना, वो ज़रूरत की चीज़ें चलती रहे, हाथ फैलाना ना पड़े।
मतलब किसी के सामने हाथ फैलाना नहीं पड़ता,
बाकी मैं फ्री में सर्विसेज लोगों को प्रोवाइड करना, अगर ऐसा मौका आ जाए तो मैं ऐसा भी करूँगा, फ्री में लोगों को सर्विसेज दूंगा। तो
अच्छा, 2023 आ रहा है, जो यूट्यूब पर आना चाह रहे हैं तो यूट्यूब पर कौन सी ऐसी कैटेगरी में उनको चैनल बनाना चाहिए जो उनके लिए बेहतर हो सकता है? और बहुत सारे लोगों का सवाल रहता है कि किस टॉपिक पर, किस टॉपिक पर या किस कैटेगरी पर हम चैनल बनाएं।
शायद शायद इस सवाल का थोड़ा सा हिंट मैंने दिया, शायद फिर से मैं बता देता हूँ। देखो, कोई भी टॉपिक पर चैनल जब आप बना रहे हो तो किसी को देख करके चैनल आपको क्रिएट नहीं करना है। ये नहीं कि सर का 10 मिलियन हो गए, इनके अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं, इस पर हम चैनल बना लेते हैं। देखो, आपको अपनी कैपेबिलिटी चेक करनी है, आप किस चीज़ में एक्सपर्ट हो, आप कौन सी इंफॉर्मेशन लोगों को प्रोवाइड कर सकते हो, है ना, लोगों को एंटरटेन कर सकते हो, एजुकेट कर सकते हो, है ना। ऐसा नहीं कि आप इंफॉर्मेशन ही प्रोवाइड करो। बहुत सारे ब्लॉगर्स हैं जो सबसे ज़्यादा व्यूज़ ले रहे हैं, तो वो लोगों को एंटरटेन कर रहे हैं, लोगों को बोरियत भरी ज़िंदगी से, कुछ कॉमेडियन है वो हंसा रहे हैं लोगों को, तो वो भी एक काम है। देखिए, सारी तरीके की चीज़ों की ज़रूरत होती है, तो आप क्या कर सकते हो वो आपको डिसाइड करना है। यूट्यूब पर पैसा बहुत है, बस ये ज़रूरत है आपको अपनी फील्ड पता होनी चाहिए, किस फील्ड में हम काम करें, है ना। तो वो आपको आ गया तो आपको कंटेंट भी मिलता चला जाएगा। अब किसी टीचर को आप बोलो डिफरेंट फील्ड का काम करने के लिए, हाँ हाँ, तो नहीं चला पाएगा।
टीचर से कहो कि फूड का कुछ बताओ, कुकिंग का, तो कहाँ चला पाएगा?
तो ऐसा वही चीज़ मैंने बताया कि जिस भी सेक्टर में आपको इन्फॉर्मेशन है, बहुत सारे मैंने देखा ट्रक ड्राइवर ने चैनल बना रखे हैं, वो इन्फॉर्मेशन लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं। बहुत सारे जो मैकेनिक हैं, बाइक मैकेनिक, वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं कि कैसे बाइक बंद हो जाए, स्टार्ट कैसे करें, तो वो भी एक ज़रूरत है लोगों की। अभी मैंने देखा एक सिलाई जो करता है टेलर, कहीं अपने ही यूपी का ही है, नाम नहीं याद आ रहा मुझे, उसने भी चैनल स्टार्ट किया। वो सिलाई करने के बारे में बताता है, कैसे कपड़े को कटिंग करना। बहुत सारी महिलाएं घर पे जो रहती हैं वो अपना उसके माध्यम से एजुकेट हो रही हैं, सीख रही हैं किस तरीके से हमें कटिंग करना, कपड़े कैसे सिलना, तो वो घर पे अपना काम कर लेती हैं। उस बंदे का भी हेल्प हो रहा है, उसके पास में भी अपना अच्छा खासा अर्निंग आ रही है। जितना वो टेलरिंग से कमाता था, आज यूट्यूब उससे कहीं ज़्यादा दे रहा है।
यूट्यूब पर कौन सी ऐसा कैटेगरी है कि जिसमें जो है ज़्यादा पैसे?
देखो, कुछ कैटेगरीज ऐसी होती हैं जिसमें व्यूज़ ज़्यादा मिलेंगे, जैसे कॉमेडी या एंटरटेनमेंट वाले जो चैनल हैं वहाँ पर आपको व्यूज़ भर भर मिलेंगे। जैसे मेरा एजुकेशन चैनल है तो उतने व्यूज़ एक साथ में नहीं आते, लेकिन हमारे व्यूज़ जो है रिकरिंग होते हैं। आज वीडियो डाली, एक साल बाद भी वो चलती रहती है, वो लोग उसके बारे में लोग सर्च करते हैं, देखना चाहते हैं। जब उनकी समस्याएं होती हैं, रोज समस्याएं तो होती नहीं, जब समस्याएं होती हैं तब हमारा वीडियो वहाँ पर खड़ा होता है। आज आपको कोई डॉक्यूमेंट बनाना तभी देखोगे ना, एक साल पहले तो नहीं देखोगे। अब ए, जो इनके एंटरटेनमेंट वाले चैनल होते हैं, कोई कॉमेडी वीडियो वाले चैनल है, तो उनको तो रोज लोग देखना चाहते हैं, तो ये चीज़ डिफरेंट रहता है। बाकी टेक कैटेगरी में ज़्यादा पैसा रहता है, क्योंकि
ट्रेडिंग का होता है और जो फाइनेंस के ऊपर।
नहीं, टेक कैटेगरी हो गया, इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड हो गया, है ना, ट्रेडिंग जो आपने नाम लिया, इन सारे सेक्टर्स में ज़्यादा पैसा है। बाकी उतने वो कवर हो जाता है। अगर आप एक एंटरटेनमेंट वाला चैनल बना रहे हो तो वहाँ पर आप सभी को व्यूज़ भी तो ज़्यादा मिल रहे हैं, तो वो कवर कहीं ना कहीं हो जाता है। अगर वहाँ पर आपको 30 मिलियन व्यू मिलेंगे तो यहाँ पर आपको 10 मिलियन मिलेंगे, तो डिफरेंट तो रहेगा ना।
अच्छा, हमारे एक आखिरी सवाल है और आखिरी हम अपनी वीडियो के माध्यम से जो हमारे व्यूवर्स हैं और जो आपके व्यूवर्स हैं, इनको आखिरी क्या संदेश आप देना चाहेंगे?
देखिए, हम लोगों के पास में यूट्यूब आज की डेट में अगर हम इसकी बात करें, अच्छा एक माध्यम है अपने बिजनेस को प्रमोट करने का, अर्निंग करने का। अगर आप कोई भी बिजनेस कर रहे हो, जैसे मैंने टेलर का भी नाम लिया था, तो वो अपना टेलरिंग कर रहा है, कपड़े काट रहा है, वो कपड़े सिल रहा है, वो अपनी स्किल को दूसरों को दिखा रहा है, उसके जरिए आज उसकी हंड्रेड के से ज़्यादा मैंने सुना है सब्सक्राइबर हो गए, है ना। तो आप कोई भी काम कर रहे हो तो वो काम करते रह सकते हो। यूट्यूब पर काम आप इसे पार्ट टाइम में कर सकते हो, लाइक वीडियो शूट कर लिया, उसके बाद में आकर के हमने अपलोड कर दिया। मेन जो आपका अर्निंग का काम है, जैसे आ, कोई जॉब करते हो तो वो जॉब आपको कंटिन्यू करना होगा, आप कोई भी पढ़ाई कर रहे हो तो पढ़ाई आपको कंटिन्यू करना होगा, क्योंकि वो ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी बेस को कंप्लीट करती हैं। कभी भी किसी भी मोड़ पर आपको वो एजुकेशन, मैंने आज बताऊँ ना, मैंने अपने जो क्लास फिफ्थ में जो या फिर नानी दादी से जो मैंने कहानियाँ सुनी थी, आज भी मुझे वो मदद करती हैं। मैंने कई सारी स्टोरी बुक अपने पीछे सेल्फ में लगा रखी,
कौन कौन सी बुक है सबसे ज़्यादा आप इसमें कौन सी बुक?
सभी पढ़ता हूँ। इसके अलावा मेरे ये रिच डैड पुअर डैड है, मर्निंग से रिलेटेड कई सारे हैं, वारन बफे की जी की है, और ये मेरे पास हाँ भगवत गीता रखी हुई, हंड्रेड स्टोरीज रखी हुई, तो ये सारी बुक्स पे पढ़ता रहता।
हाँ, भागवत गीता भी है।
ये इतनी बुक नहीं, मेरे घर पे बहुत सारी बुक लगी हैं। इसके अलावा अब तो ऑडियो फॉर्मेट में आ गया है, तो उसमें भी मैं सुन लेता हूँ एप्लीकेशन में, हेडफोन लगा लिए कान में, अपना सुनते रहते हैं। जिम में गए वहाँ वर्कआउट कर रहे हैं, सुन रहे हैं। तो यही है, पैसा है यूट्यूब पर, यूट्यूब को करियर बना सकते हैं। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे काम छोड़ करके आप इसे करो, आप इसे ट्राई करो। जब आप पहला वीडियो अपलोड करोगे तो ऐसा नहीं पहला वीडियो आपका परफेक्ट होगा, आप दूसरा अपलोड करोगे, तीसरा अपलोड करोगे, फिर वहाँ पर आपको एक रास्ता दिखने लगेगा कि ऑडियंस क्या चाहती है। क्योंकि जब आप वीडियो अपलोड करते हो तो उसके बाद में यूट्यूब का जो एक प्लेटफॉर्म है उसमें लॉगिन करते हो स्टूडियो में, तो एनालिटिक में वहाँ पर इंफॉर्मेशन आपको दिख जाती है किस वीडियो पर हमारा ज़्यादा व्यूज़ आया है, किस पे लोगों ने कमेंट किया है, तो और ऑडियंस क्या चाहती है पसंद, उसमें कमेंट पे लोग बताते हैं, उनका इंटरेस्ट आपको पता चलता है। तो उसके तरीके से आप फॉलो करके काम कर सकते हो, वीडियो आगे भी और बढ़ सकते हैं आपके।
सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका लाइव समाचार टीवी को समय देने के लिए। ये थे हमारे साथ nasim ali khan. यदि आप भी अपने बारे में बताना चाहते हैं लाइव समाचार टीवी को तो हमारे पर मेल करिए, मेल आपको स्क्रीन पर दिख जाएगी। तब तक इजाज़त चाहते हैं। जय हिंद, जय भारत।